युगराज यूसुप का आया तूफान इंडिया लेजेंड्स बना चैंपियन नमस्कार दूस्तियों स्वागत है आपका हमारे चैनल में इंडिया लेजेंड्स ने रोड सेफटी वर्ल्ड स्रीज का खिताब जीत लिया है यूरा सिंग और यूसुप पठान के अर्द सतक के सहारे इंडिया लेजेंड्स ने पहरे खेलते हुए 20 ओवर में 4 विकेट पर 181 रन बनाए जवाब में स्री लंका लेजेंड्स की टीम 7 विकेट पर 176 रन ही बना सकी यूसुप पठान ने सांदार गेंद बाजी करते हुए 2 विकेट भी लिये इस तरह से इंडिया लेजेंड्स ने मैच 14 रन से अपने नाम किया इंडिया लेजेंड्स ने पूरे टूनामेंट में सिर्फ एक मैच गवाया लेज्च का पीछा करने उतरी सीलंका की टीम ने अच्छी सुरुआत की तीलक रतने दिलसान 21 और सनत जैसूरिया 43 ने पहले विकेट के लिए 62 रन जोड़े दिलसान को आउट करके यूसुप पठाने टीम को पहली सफलता दिलाई इसके बाद सीलंका की टीम लडख़ा गई और स्कोर 4 विकेट पर एक क्यान नवे रन हो गया इसके बाद होसलिया वीरा रतने ने 15 गेंदों पर 38 रन बनाकर टीम की वापसी कराने की कोशिश की लेकिन यह नाकाम साबित हुई उन्हें मनप्रीद गोनी ने आउट किया तेज गेंद बाज गोनी ने 4 ओवर में सिर्फ 24 रन दिये और एक विकेट लिया यूसुप पठान ने 4 ओवर में 26 रन देकर 2 विकेट लिये और इरुफान पठान ने 29 रन देकर 2 विकेट जटके बदा ने इसके पहले ट्रॉस हार कर पहले खेलने उतरी इंडिया लेजेंड्स ने 4 विकेट पर 181 रन बना टीम की सुरुआत अच्छी नहीं रही थी विरेन सहवाग 10 और एस बदरीना सिर्फ 7 रन बना कर आउट हुए इसके बास सेचिन तेंदूरकर 30 और योराज सिंग 60 ने 30 विकेट के लिए 43 रन जोड़े योराज और यूसुब 62 ने 14 विकेट के लिए 85 रन जोड़े चौथे नमबर पर बल्ले बाजी करने उतरे योराज ने 40 गेंदों में 4 चौके और 4 चौके की मदद से 60 रनों की पारी खेली पाँचवे नमबर पर बल्ले बाजी करने उतरे यूसुब पठान ने योराज सिंग का अच्छा साथ नी भाया पठान ने सिर्फ 24 गेंदों में 3 चौके और 5 चौके की मदद से 50 जड़ा उन्होंने 36 गेंदों पर 62 रन बनाए दोस्तों फिलाल के लिए इस वीडियो में बस इतना ही आप भी इंडिया लेजेंज की इस जीत पर अपनी राय कमेंट कर हमें जरूर बताईएगा ज्यादा जान करें और क्रिकेट की अन्हें तमाम खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और सेर जरूर करें धन्यवाद